स्वागतम स्वागतम स्वागतम, स्वागत है आपका फिर से हमारे YouTube चैनल डिप्लोमा मस्ती में। एक बार से आज हम कंक्रीट का नया जो है कि टॉपिक लेकर आ चुके हैं और पूरी बुक को इसमें कवर करेंगे। तो आइए हम कंक्रीट के बारे में स्टडी करते हैं कि कंक्रीट में हमें क्या-क्या पढ़ना है। ओवरव्यू इस वीडियो में हम ले लेते हैं ऊपर ऊपर, उसके बाद इंट्रोडक्शंस की दो वीडियो रहेंगे, उसके बाद आपकी तीसरी वीडियो आएगी। ठीक, तो सबसे पहले हम कंक्रीट को देख लेते हैं कि कंक्रीट होती क्या है। ठीक है, तो जो कंक्रीट होती है, ये कंक्रीट जो होती है आपकी मानव द्वारा रचित कंक्रीट जो होती है एक कृत्रिम निर्माण सामग्री होती है। क्या होती है? कृत्रिम, एक आर्टिफिशियल ये सामग्री होती है जो मानव द्वारा बनाई गई है। ठीक है, जो बंधक पदार्थ में कुछ निष्क्रिय पदार्थ, कुछ जो है कि निष्क्रिय पदार्थ मिलाकर जो है कि वह पानी मिलाकर जो है कि बनाया जाता है। यानी कंक्रीट कैसे बनाई जाती है? तो कंक्रीट में आपका एक होता है बाइंडिंग मटेरियल, बंधक पदार्थ होता है। उसके बाद इसमें कुछ निष्क्रिय, निष्क्रिय पदार्थ की भी बात करेंगे कि निष्क्रिय पदार्थ क्या होता है। और उसके बाद जो है कि आपका पानी मिलाया जाता है, वाटर। ठीक है, तीन चीज़ों से मिल करके ये कंक्रीट आपकी बनती है। ठीक है, और इस कंक्रीट को हम क्या करते हैं कि सुघट्य अवस्था में, यानी प्लास्टिक स्टेट में, सुघट्य अवस्था का मतलब गीली स्थिति में, जब कंक्रीट गीली स्थिति होती है, गीली होती है, उसको क्या करते हैं, तख्ताबंदी करके, यानी शटरिंग करके, शटरिंग अभी बताएंगे शटरिंग किसको कहते हैं, शटरिंग करके, ठीक है, वांछित आकार में उसको क्या किया जाता है, ढाल दिया जाता है। तो कंक्रीट क्या होती है, तीन मटेरियल से मिलकर बनी होती है, बाइंडिंग मटेरियल और जो है कि एग्रीगेट यानी निष्क्रिय पदार्थ, और उसके बाद एक होता है आपका पानी। तीन चीज़ों से मिलकर बनी होती है और उसको क्या किया जाता है, सुघट्य अवस्था में तख्ताबंदी करके जिस आकार में आप ढालना चाहे उस आकार में जो है कि इसको ढाल सकते हैं। सेट होने पर क्या किया जाता है कि कट-, कंक्रीट जो होती है कठोर हो जाती है और सामर्थ्यवान हो जाती है। ये चीज़ सबको पता होगी, सबके घर में ऐसा होता होगा। कंक्रीट की जब भी निर्माण कार्य होता है तो वहाँ पे कंक्रीट आपको देखने को मिल जाती है। तो कंक्रीट क्या हो जाती है, कठोर हो जाती है, सामर्थ्यवान हो जाती है। ठीक है, चिनाई व इस्पात की भांति संरचना का भार संभालने में कंक्रीट भी क्या हो जाती है, दक्ष हो जाती है। आ जाइए, निष्क्रिय पदार्थ हम आपको दिखा रहे हैं कि निष्क्रिय पदार्थ क्या होता है। देखिए निष्क्रिय पदार्थ, ये सारे आपको निष्क्रिय पदार्थ दिख रहे हैं, ये, ये निष्क्रिय पदार्थ इसको बोलते हैं एग्रीगेट, एग्रीगेट, ठीक है, एग्रीगेट बोलते हैं इसको, निष्क्रिय पदार्थ को। टेक्निकल जो नाम है उसका नाम होता है निष्क्रिय पदार्थ जो हम डाले थे कंक्रीट में, उसका नाम होता है इंग्लिश में एग्रीगेट, हिंदी में बोले तो अपमिश्रण या मिलावा, अपमिश्रण या मिलावा, अपमिश्रण या मिलावा, एग्रीगेट। एग्रीगेट नाम एकदम जबान पर रहना चाहिए। एग्रीगेट आपको ज़िंदगी भर जब तक आप डिप्लोमा करते रहेंगे तब तक आपको एग्रीगेट मिलते रहेंगे। ठीक है, तो एग्रीगेट नाम आपकी जबान पर रहना चाहिए।
बंधक पदार्थ जो होता है एक सक्रिय पदार्थ होता है। बंधक पदार्थ क्या होता है? एक सक्रिय पदार्थ होता है। इसी में केमिकल रिएक्शंस होते हैं जिसके कारण जो कंक्रीट का पिंड होता है कठोर हो जाता है, जो रासायनिक क्रिया करता है। तो सक्रिय पदार्थ क्या होता है? सक्रिय पदार्थ, सक्रिय पदार्थ आपका जो है क्या होता है? बंधक होता है सक्रिय पदार्थ। और एग्रीगेट क्या होता है? निष्क्रिय पदार्थ होता है। तो ये जो सक्रिय पदार्थ होता है वो रासायनिक क्रिया करता है कब? जब उसमें पानी मिलाया जाता है तब। तो कंक्रीट को अभिलाग व सामर्थ्य प्रदान करता है। मिलावा जो होता है इसके आयतन को बढ़ाता है, गुणों में सुधार लाता है, उत्पादन लागत को कम करता है तथा इसे ठोस पिंड बनाता है। कंक्रीट को ठोस पिंड कौन बनाता है? मिलावा। कंक्रीट के गुणों में सुधार कौन लाता है? मिलावा। तो उत्पादन लागत को कम कौन करता है? मिलावा। खाली सीमेंट झोंक देंगे बाबू, खाली सीमेंट झोंक दोगे तो सीमेंट पता है ना चार सौ रुपया बोरी है, साढ़े चार सौ रुपया बोरी है सीमेंट। पचास के जी की जो सीमेंट आती है साढ़े चार सौ रुपये की आती है। तो खाली सीमेंट झोंकते जाओगे बेटा तो सीमेंट झोंकने से क्या होगा, आपकी जो उत्पादन की लागत है बढ़ जाएगी, ठीक है। तो इसलिए हम जो है कि आयतन को बढ़ाने के लिए एग्रीगेट का प्रयोग करते हैं, ठीक। बंधक पदार्थ जहाँ मोटे व महीन मिलाओं को बांधे रखता है, यानी जो सीमेंट है वो बंधक पदार्थ है। सीमेंट क्या है? बंधक पदार्थ है। चूना बंधक पदार्थ है। तो ये क्या करता है? मोटा मिलावा को महीन मिलावा को बांधे रखने का काम करता है। तो ये जो आपका जो बंधक पदार्थ होता है वो क्या करता है, जो एग्रीगेट्स होते हैं उनके बीच की रिक्तियों को भरने का काम भी करता है बंधक पदार्थ, क्योंकि बंधक पदार्थ सबसे महीन होता है। उसका अगर सरफेस एरिया की बात करें तो 2250 सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम होता है उसका स्पेसिफिक सरफेस एरिया। सोच लीजिए कितना महीन, कितना ये जो है कि महीन पार्टिकल्स होता है, सूक्ष्म पार्टिकल्स होता है, जो इनके बीच के रंध्रों को भरने का काम करता है। ये जो मिलावा होता है, मिलावा एग्रीगेट जो होता है आपका अपेक्षाकृत सस्ता होता है, यानी बाइंडिंग मटेरियल की अपेक्षा देखी जाए तो ये मिलावा क्या होता है, सस्ता होता है। यहाँ पे हमने इमेज आपको दिखा रखी है, ये सैंड है और ये आपका जो है कि जिसको बैलास्ट बोलते हैं, स्टोन बैलास्ट है, ठीक है। इसमें अलग अलग तरह के जो है कि स्टोन बैलास्ट अलग अलग साइज के दिखाए गए हैं। ये आपका ग्रेवल आता है, ग्रेवल की आपको इन सब की साइज आपको पढ़नी पड़ती है आगे सॉइल मैकेनिक्स की क्लास में, इसमें भी आपको ये देखने के मिल जाएगी। तो बिल्कुल बिल्कुल घबरा घबराइएगा, हम आपको आगे दिखाएंगे, ओके, ठीक है। चलिए आगे आप देख लेते हैं यहाँ पर कि जो बंधक पदार्थ के रूप में क्या-क्या प्रयोग किया जाता है। तो बंधक पदार्थ के रूप में जो है कि आपका सीमेंट, चूना और मिट्टी गारा, यानी तीन तरह के बंधक पदार्थ होते हैं। सीमेंट होता है, सीमेंट ही आजकल प्रयोग में आ रहा है, चूने की जो प्रयोग है लगभग ख़त्म हो चुका है, धीरे धीरे हो चुका है। और जो मिट्टी गारा है ये भी उतना आजकल प्रयोग नहीं किया जा रहा है, ठीक है। तो और मिलावों के लिए, मिलावों की अगर बात देखी जाए तो बालू आता है, ठीक है, उसके बाद बजरी आ जाती है, बालू आ जाती है, बजरी आ जाती है, गिट्टी आ जाती है, उसके बाद जो है कि सूखी आपकी आ जाती है। हाँ देखिए, सूखी आ जाती, सुर्खी आ जाती है, सुर्खी सुर्खी अभी आपको दिखाएँगे हम, था, धातु मल आ जाता है, धूम भस्म धूम भस्म आप देखे होंगे, जैसे जो चिमनियाँ होती हैं, चिमनियों से जब नीचे कोयला जलाया जाता है तो कोयले की जो राख होती है धुओं के साथ जो है कि मिलकर ऊपर उठती है और इस राख को ऊपर ही जो है कि आजकल इतनी टेक्नोलॉजी हो गई है, इसके कारण जो है कि इसे रोक लिया जाता है, ठीक है। अलग अलग यंत्रों का प्रयोग करके इस राख को रोक लिया जाता है। इस राख को ही धूम भस्म कहा जाता है। धातु मल आपको पता है कि धातु की जब सफाई की जाती है उसमें जो कचरा निकलता है उसको धातु मल कहते हैं। सुर्खी क्या होती है? ईंटों की, पके हुए ईंटों को पीस कर जो है कि बनाई गई जो पाउडर होती है उसको सुर्खी बोलते हैं, ठीक है। सुर्खी भी अभी दिखाएँगे हम आपको, टेंशन बिल्कुल नहीं लीजिए। कंक्रीट के विभिन्न संघटकों को कंक्रीट के विभिन्न संघटकों को मिलाने के लिए साफ पानी का प्रयोग किया जाता है। जो पानी आप पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं वही पानी यहाँ पे जो है कि इस्तेमाल किया जाता है कंक्रीट बनाने के लिए, ठीक है। तो सीमेंट व पानी मिलकर एक लेई बनाते हैं जो मिलावों की रिक्तियों को भरकर इसे ठोस पिंड का रूप दे देती है, ठीक है। जो मिलावों के बीच में रिक्तियाँ होती हैं उसको भर देता है कौन? सीमेंट। सीमेंट उनके बीच को रिक्तियों को भर कर जो है कि और कंक्रीट को एक ठोस पिंड का रूप देने का काम करता है सीमेंट। कंक्रीट में बंधक पदार्थ की मात्रा जो होती है इसके आयतन का 22 से 34 प्रतिशत होती है। ये कोई डेटा याद करने वाली चीज़ नहीं है, एक समझने के लिए चीज़ है ये, इसको आप याद करें ना करें कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। तो कंक्रीट में बंधक पदार्थ की जो मात्रा होती है इसके आयतन का कितना होती है? 22 से 34 प्रतिशत होती है। कंक्रीट में कुछ विशेष गुण डालने के लिए या कुछ विशेष गुण को लाने के लिए जो आप चाहते हैं, आपकी इच्छा अनुसार आप उस गुण को लाना चाहते हैं, तो उसके लिए हम अलग-अलग प्रकार के एडमिक्सचर आते हैं, ठीक है। अलग-अलग प्रकार के जो है कि अपमिश्रण, अपमिश्रण, अधिमिश्रण, हिंदी में बोलते हैं अधिमिश्रण, एडमिक्सचर जो होता है, एडमिक्सचर भी आपको दिखाएंगे, बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। एडमिक्सचर क्या होता है बताएंगे हम। तो एडमिक्सचर जो है कि अलग-अलग गुण जो है कि कंक्रीट के अंदर पैदा करने के लिए अलग-अलग तरह के एडमिक्सचर का प्रयोग किया जाता है। आइए आइए मैं आपको अभी एडमिक्सचर दिखा दे रहा हूँ यहाँ पे एडमिक्सचर क्या होता है, ठीक है। देखिए अब एक फ्लो डायग्राम के माध्यम से सारी चीज़ों को हम समझ लेते हैं कि कंक्रीट बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। तो कंक्रीट बनाने के लिए सबसे पहले बंधक पदार्थ चाहिए, महीन मिला हुआ चाहिए, मोटा मिला हुआ चाहिए। अगर हम बात करें जो है कि बंधक पदार्थ में, तो सीमेंट हो सकता है, चूना हो सकता है, ठीक है, और मिट्टी गारा हो सकता है। मिट्टी गारा का आजकल उपयोग उतना नहीं हो रहा है, चूना का भी उपयोग लगभग कम हो चुका है। और महीन मिलावे की बात करें तो महीन मिलावा में आपका आ जाता है बालू, बालू का प्रयोग किया जाता है सीमेंट के साथ। और सुर्खी जो होती है ईंटे की पीसी होती है, इसका प्रयोग किया जाता है चूना के साथ। सुर्खी, चूना भी सस्ता, सुर्खी भी सस्ता, बालू महँगा, सीमेंट महँगा, तो महंगे का महंगे के साथ प्रयोग किया जाता है, सस्ते का सस्ते के साथ प्रयोग किया जाता है। उसके बाद मोटा मिलावा की बात करी जाए तो गिट्टी प्रयोग की जाती है, गिट्टी, बालू, सीमेंट। और रोड़ी जो होती है, ये ग्रेवल जो होती है, ये दोनों प्रयोग की जाती हैं हमारा जो है कि चूने के साथ। तो ये हो गया आपके बंधक पदार्थ, महीन मिलावा, मोटा मिलावा। उसके बाद यदि आवश्यक हो आपको कोई और क्वालिटी चाहिए कंक्रीट में, कोई विशेष क्वालिटी आप चाह, चाहते हैं कि आ जाए, तो उसके लिए हम एडमिक्सचर का प्रयोग करते हैं। और इन सब को पेस्ट में बनाने के लिए, इन सब का पेस्ट बनाने के लिए जल का प्रयोग किया जाता है। तो फाइनली आपका कंक्रीट तैयार हो जाता है। ये देखिए, ये है आपका एडमिक्सचर। ये क्या है? एडमिक्सचर है। ये एयर इंट्रेनमेंट एडमिक्सचर है, यानी ये कंक्रीट के अंदर क्या होता है, हवा के बुलबुलों को क्रिएट करेगा, हवा को जो है कि कंक्रीट के अंदर लाएगा, जिससे कंक्रीट की वर्केबिलिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। वर्केबिलिटी क्या होती है, वर्केबिलिटी हम आगे बात करेंगे, वर्केबिलिटी क्या होती है, ठीक। तो ये एयर इंट्रेनमेंट जो है कि इंट्रेनमेंट ये एडमिक्सचर है जिसका प्रयोग किया जाता है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मोटे मिलावा के रूप में गिट्टी है और ये बजरी है, इसको आप ग्रेवल भी बोल सकते हैं, ग्रेवल। ये ग्रेवल, ग्रेवल का इमेज देख लीजिए, यहाँ पे ये ग्रेवल है और ये ईंटों की रोड़ी है। जब इसको ही हम पीस देंगे, पीस कर महीन कर देंगे तो उसको हम सुर्खी कहते हैं। क्या कहते हैं? सुर्खी। तो सुर्खी आप यहाँ पे देख लीजिए, नहीं हम आपको और अलग से इमेज में दिखा देंगे सुर्खी। देखिए, जब कंक्रीट में बंधक पदार्थ के रूप में हम सीमेंट का प्रयोग करते हैं, जब बं-, कंक्रीट में बंधक पदार्थ के रूप में हम सीमेंट का प्रयोग करते हैं, सीमेंट का, तो उसको सीमेंट कंक्रीट कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? सीमेंट कंक्रीट कहा जाएगा। और जब बंधक पदार्थ में हम, जब कंक्रीट में बंधक पदार्थ के रूप में चूने का इस्तेमाल करते हैं तो उसको हम क्या कहेंगे? उसको हम चूना कंक्रीट बोलते हैं, चूना कंक्रीट बोलेंगे, ठीक है। तो जो चूना कंक्रीट होती है, तो जो सीमेंट कंक्रीट चूना कंक्रीट की तुलना में बहुत अधिक सामर्थ्य रखती है और टिकाऊ होती है। यानी सीमेंट कंक्रीट जो होती है चूने कंक्रीट की अपेक्षा बहुत अधिक स्ट्रेंथ रखती है और ड्यूरेबल होती है, ड्यूरेबल होती है। अब निर्माण कार्यों में जो है कि सीमेंट कंक्रीट ही अधिक इस्तेमाल होती है, ठीक है। अब कंक्रीट का अर्थ ही है सीमेंट कंक्रीट, यानी आजकल अगर कोई कंक्रीट बोलता है तो उसका मतलब होता है सीमेंट कंक्रीट, न कि चूना कंक्रीट, क्योंकि प्रेजेंट में आपकी सीमेंट कंक्रीट ही चल जाती है।
तो इस तरह से हमने आपको बताया कि जब हम कन कंक्रीट में ये जो अल्ट्राटेक है, ये सीमेंट है, क्या है, फिफ्टी के जी की बोरी आती है, जब इसका इस्तेमाल करते हैं हम सीमेंट कंक्रीट के अंदर तो उसको हम सीमेंट कंक्रीट कहते हैं। जब ये चूना है, चूने का इस्तेमाल करेंगे कंक्रीट के अंदर तो उसको हम चूना कंक्रीट कहेंगे। और जब कंक्रीट के अंदर मिट्टी या गारे का प्रयोग करते हैं तो उसको मड कंक्रीट कहा जाता है, मिट्टी गारा कंक्रीट कहा जाता है। तो ये तीनों आपके के क्या हैं, बाइंडिंग मटेरियल हैं। ये बाइंडिंग मटेरियल बंधक पदार्थ हैं जो कंक्रीट में जितने भी मटेरियल्स होते हैं सबको बांधने का काम यही मटेरियल्स आपका करते हैं। उसके बाद हरी कंक्रीट देख लेते हैं कि हरी कंक्रीट क्या होती है और हार्डन्ड कंक्रीट क्या होती है। तो जो ताज़ा, जब अभी आपने सारे मटेरियल को मिक्स करके बनाया तो उस कंक्रीट को हम ताज़ा कंक्रीट कहते हैं या सुघट्ट कंक्रीट। सुघट्ट का मतलब होता है प्लास्टिक, प्लास्टिक का मतलब होता है गीला, गीला कंक्रीट, ठीक है। जब सेट नहीं हुई है, अभी काम हुआ है, तो उस कंक्रीट को हम गीली कंक्रीट या हरी कंक्रीट कहते हैं, ताज़ा कंक्रीट कहते हैं, ग्रीन कंक्रीट कहते हैं उसको। और जब सेट हो जाती है, सेट हो जाती है, सेट होकर क्या हो जाती है, कठोर हो जाती है। जैसे अभी कंक्रीट का कोई ब्लॉक बना, ठीक है, या भी कोई भी स्ट्रक्चर बना, तो अभी जस्ट बनने के आधे घंटे बाद तक, एक घंटे बाद तक वो आपकी हरी कंक्रीट कहलाएगी। उसके बाद जब वो कुछ दिनों के बाद, एक हफ्ते दस दिन के बाद जब वो आपकी कठोर हो जाती है तो उसको हार्डन्ड कंक्रीट बोलते हैं, कठोरित कंक्रीट बोलते हैं। तो यहाँ पे जो हमें पढ़ना है उसमें जो है कि सीमेंट कंक्रीट ही ऑलरेडी पढ़ना है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं तो ये कंक्रीट क्या बोली जाएगी इसको, हरी कंक्रीट बोली जाएगी। इसको क्या बोली जाएगी, हरी कंक्रीट, ताज़ी कंक्रीट या सुघट्ट कंक्रीट इसको बोली जाएगी, क्योंकि ये अभी ये गीली है। यहाँ पे ब्लॉक बन चुके हैं, इसके ब्लॉक जो है कि हार्ड हो चुके हैं, कठोर हो चुके हैं, इसलिए इसको हम बोलेंगे हार्डन्ड कंक्रीट, कठोरीकृत कंक्रीट बोलेंगे। अब CONCRETE TECHNOLOGY क्या होती है, CONCRETE TECHNOLOGY, CONCRETE TECHNOLOGY के एक एक टर्म को यहाँ पर समझा जाएगा। देखिए, निर्माण पदार्थ के रूप में कंक्रीट की वैज्ञानिक ढंग पर जानकारी लेना, उत्पादन करना और उपयोग करना तथा अनुरक्षण करना। अनुरक्षण का मतलब होता है इंग्लिश में उसको बोलते हैं मेंटेनेंस, रे बाबा मेंटेनेंस बोलते हैं, ठीक है। उसको कंक्रीट तकनीकी कहलाती है, ठीक है। यानी निर्माण पदार्थ के रूप में कंक्रीट की, कंक्रीट जो होती है उसकी वैज्ञानिक ढंग पर जिसकी जानकारी रखना और उत्पादन करना, एक साधारण तरीके से नहीं, वैज्ञानिक तरीके से उत्पादन करना और वैज्ञानिक तरीके से उसका उपयोग करना और मेंटेनेंस करना, इसको हम CONCRETE TECHNOLOGY कहते हैं, ठीक है। ये CONCRETE TECHNOLOGY के अंतर्गत आती है।
कंक्रीट के महत्व तथा इसके निर्माण क्षेत्र में सबसे निर्माण क्षेत्र में बड़े पैमाने पर उपयोग को देखते हुए कंक्रीट विज्ञान को अब एक अलग इंजीनियरिंग विषय मान लिया गया है, इसलिए आपको ये पढ़ना पड़ रहा है। कंक्रीट टेक्नोलॉजी का एक अलग बुक बुक हो गया है, क्योंकि इसका जो है कि निर्माण क्षेत्र में बड़े पैमाने पर उपयोग हो रहा है। कंस्ट्रक्शन जो फील्ड है उसमें इसका बड़े पैमाने पर कंक्रीट का प्रयोग हो रहा है। बिना कंक्रीट के कोई स्ट्रक्चर बन ही नहीं सकता है, इसलिए इस कंक्रीट को एक अलग से बुक बना दी गई है आपको पढ़ने के लिए। कंक्रीट तकनीकी के अंतर्गत कंक्रीट उत्पादन के लिए आवश्यक संघटक पदार्थों का चयन करना, यानी उनका सिलेक्शन करना, उनकी जांच करना और वांछित सामर्थ्य प्राप्त करने के लिए इसका अनुपातन तय करना, फिर उसको मिलाना, फिर मिलाने के बाद फर्माबंदी में कंक्रीट को डालना, फिर उसकी कुटाई करना, तराई करना, ये सारे प्रोसेस आगे आपको पढ़ना है। यहाँ पे इंट्रोडक्शन के रूप में चल रहा है, शॉर्ट शॉर्ट सब कुछ चल रहे हैं, आगे आपको लॉन्ग कट में पढ़ना पड़ेगा सारी चीज़ें, ठीक है। तो डालना, कुटाई करना, तराई करना इत्यादि प्रक्रियाओं का वैज्ञानिक ढंग पर अध्ययन किया जाता है। इन सब चीज़ों का वैज्ञानिक ढंग पर अध्ययन किया जाता है। कंक्रीट तकनीकी में विशेष गुणों वाली कंक्रीट का उत्पादन, निरीक्षण, गुणवत्ता नियंत्रण, अनुरक्षण तथा मरम्मत इत्यादि के बारे में भी जानकारी उपलब्ध कराई जाती है। ओके, यानी कंक्रीट को इस्पातीय छड़ों से प्रबलित करके, इस्पातीय छड़ का मतलब स्टील का छड़, ठीक है, देहात में बोलते हैं उसको स्टील का छड़, उसी को बोलते हैं शुद्ध हिंदी में इस्पातीय छड़, ठीक है। तो कंक्रीट को इस्पातीय छड़ों से प्रबलित किया जाता है, क्या किया जाता है, रेनफोर्स्ड किया जाता है, अथवा इसमें पूर्व प्रतिबलन उत्पन्न करके अब लंबे पाटों वाली जटिल संरचनाओं के लिए भी इसका उपयोग होने लगा है। इससे कंक्रीट का महत्व और क्षेत्र और भी अधिक बढ़ गया है। आजकल क्या हो रहा है, आजकल यही हो रहा है कि कितने हमारे जेई हैं ऐसे जिनको ये पूर्व प्रतिबलन, प्री स्ट्रेस और जो है कि प्रबलित नाम सुन के बहुत ही बड़ा कंफ्यूजन हो गया होगा। उनको लिए हम बताना चाहेंगे कि जो एक जिसमें आपको कंक्रीट की ढलाई करनी पड़ती है उसमें से जो है कि अगर आप छड़ का उपयोग कर देते हैं, ठीक है, स्टील का, स्टील की रॉड का उपयोग कर देते हैं, छड़ आप देखे होंगे कहीं भी अपने घर पे बन रहा होगा स्ट्रक्चर तो वहाँ पे देखे होंगे छड़ का उपयोग कर देते हैं, उसको प्रबलित कहते हैं। तो उसके बाद हम देखते हैं पूर्व प्रतिबलन क्या होता है। पूर्व जो प्रतिबलन होता है इसमें क्या किया जाता है कि जो आपका सांचा होता है, मोल्ड होता है, जिसमें कंक्रीट की ढलाई करनी होती है, उसमें जो है कि बार डाल दिए जाते हैं, टेंडन बार, यानी ठीक है, छड़ डाल दिए जाते हैं। और इधर जो है कि यांत्रिक द्वारा, मशीन द्वारा जो है कि उसको जो है कि खींच कर क्या किया जाता है, टाइट कर दिया जाता है, ठीक है। इसमें जो है कि टाइट कर दिया जाता है, उसके बाद कंक्रीट भर दी जाती है। और जब कंक्रीट आपकी जब हार्ड हो जाती है तो ये जो टेंडन बार होता है, यहाँ से इसको कट कर दिया जाता है, जिससे क्या हो जाती है, बार जो होती है, जो छड़ होती है, सिकुड़ने की कोशिश करती है, क्योंकि उसको खींचा गया होता है। तो जब सिकुड़ने की कोशिश करती है तो जो इसमें कंक्रीट होती है, जो हार्ड हो चुकी होती है, वो जो है कि बार को सिकुड़ने नहीं देती है। तो इस जो टाइप का स्ट्रक्चर बनता है, इसको पूर्व प्रतिबलन अवयव बोलते हैं, ठीक है। और इसमें जो उत्पन्न होता है प्रतिबल, उसको पूर्व प्रतिबल प्री स्ट्रेस बोलते हैं, ठीक। तो ये सब भी चैप्टर आपको आरसीसी एक बुक आती है, उसमें जो है कि पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। थर्ड सेमेस्टर में आपको आरसीसी पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद कंक्रीट के जो प्रकार, कंक्रीट कितने प्रकार के होते हैं, तो मेनली जो कंक्रीट होती है आपकी तीन प्रकार की होती है। कंक्रीट जो होती है आपकी तीन प्रकार की होती है। एक होती है गारा कंक्रीट, जिसमें हम मड का प्रयोग करते हैं बाइंडिंग मटेरियल के रूप में। एक होती है चूना कंक्रीट, जिसमें हम चूना प्रयोग करते हैं बंधक पदार्थ के रूप में। सीमेंट कंक्रीट होती है, जिसमें बंधक पदार्थ के रूप में सीमेंट का प्रयोग किया जाता है। ओके, तो दोस्तों यहाँ पर जब भी आपको कंक्रीट कंक्रीट बोला जाएगा, कहीं पे भी कंक्रीट का नाम आएगा तो आप उसको समझिएगा सीमेंट कंक्रीट, ठीक है। जब तक वो आपको विशेष तौर पर स्पष्ट ना करे, नाम न बोले, तब तक जो है कि आपको सीमेंट कंक्रीट ही समझना है, क्योंकि निर्माण क्षेत्र में जो है कि बड़े पैमाने पर यह इस्तेमाल किए जा रही है वर्तमान समय में, ठीक है। तो जब भी आपको कंक्रीट कहीं देखने को मिलेगा तो आपको समझना है सीमेंट कंक्रीट, जब तक कि बोले ना कि चूना कंक्रीट या कोई भी कंक्रीट। देखिए सबसे पहले हम गारा कंक्रीट देख लेते हैं, इसको इंग्लिश में बोलते हैं मड कंक्रीट। देखिए इंग्लिश नाम याद करना बहुत ज़रूरी है, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। हिंदी नाम याद रहे ना रहे, लेकिन इंग्लिश नाम आपको याद होना चाहिए मड कंक्रीट, क्योंकि वो आपके एग्जाम में लिख देगा कुछ इस तरीके से, मड लिख देगा और उसके बाद लिख देगा कंक्रीट, तो आप हो जाएंगे कन्फ्यूजन में कि ये हमने कभी पढ़ा नहीं है, आया क्या चीज़ है। ये डिप्लोमा आपका बीटीई बोर्ड है, ये आपका कुछ भी कर सकता है। ये आपका क्ले को कुछ इस तरीके से लिखता है, क्ले, न कि इसको हिंदी में लिखेगा मृत्तिका। तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हिंदी नाम याद करें ना करें, लेकिन इंग्लिश नाम ज़रूर आपको आना चाहिए, ताकि आप इंग्लिश वाले पेपर में आप इसको देख सकें कि क्या लिखा है, ठीक है। तो आप समझ जाएंगे।
ओके, तो देखिए गारा कंक्रीट क्या होती है, तो गारा कंक्रीट जो होती है मिट्टी गारे में ईंटों की रोड़ी मिला दी जाती है, ठीक है। जब मिट्टी गारे में ईंटों की रोड़ी मिलाकर तैयार की जाती है। गारे में जो है कि मृत्तिका होती है, बालू होती है कि भली प्रकार से मिश्रण होना चाहिए, ठीक है। गारे में जो है कि क्या क्या होनी चाहिए, जो गारा होता है गारा में जो है कि मृत्तिका होनी चाहिए, यानी क्ले, क्ले माने होता है मट्टी, और उसमें बालू होना चाहिए, और जो है कि इसमें घास फूस, जड़ें, कंकर तथा हानिकारक पदार्थ नहीं होना चाहिए। ये आपको भी पता है, सिंपल चीज़ है ये, ऐसा कोई इम्पोर्टेंट चीज़ नहीं है ये। और लवणीय मृदा जो होती है गारा कंक्रीट के लिए ठीक नहीं होती है, जिनमें सॉल्ट प्रेजेंट होते हैं, लवण प्रेजेंट होते हैं, वो गारा कंक्रीट के लिए ठीक नहीं होती है। मृदा के ढेलों को प्रयोग करने से पहले जो है कि उन्हें अच्छी तरह से फोड़ फोड़ के भुरकुनी कर लेना चाहिए, ठीक है, महीन कर लेना चाहिए, फोड़ फोड़ के ढेलों को फोड़ के उसके बाद उसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक। सामान्यतः जो मृदा ईंट बनाने के लिए प्रयोग, प्रयोग की जाती है वही जो है कि गारा कंक्रीट के लिए भी उत्तम होती है, ठीक है। जो मृदा आप प्रयोग करते हैं ईंट बनाने के लिए वही आपको जो है कि कंक्रीट बना, ये गारा कंक्रीट बनाने के लिए प्रयोग की गई। जैसे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, एक इमेज है ये, इसमें आपका गारे कंक्रीट का मकान बना हुआ है, ठीक है। आजकल इन मकानों का जो प्रचलन है बहुत ही कम हो गया है, बहुत ही कम देखने को मिलता है ये सभी मकान। इसमें जो है क्या-क्या मिलके ये बना होता है, सिंपली आपको फिर से हम एक बार बता देते हैं कि गारा कंक्रीट में मिट्टी गारा होता है और ईंटों की रोड़ी होती है, और इसमें जो है कि ये दोनों चीज़ आपको मिल के बनी होती हैं। और मिट्टी गारे में क्या-क्या होती है, तो मिट्टी गारे में जो है कि मृत्तिका होती है और बालू होती है, ठीक है, मिट-, गारा में। अब नेक्स्ट देख लेते हैं हम यहाँ पर कि ईंटों की जो रोड़ी होती है उसका माप 40 एम एम तक होना चाहिए। ईंटों की ये जो रोड़ी आपको दिख रही है ये ईंटों की रोड़ी है, इन ईंटों को फोड़ करके ये बनाई जाती है ईंटों की रोड़ी। तो इनका जो माप होता है आपका इन ईंटों का, इसका साइज जो होता है 40 एम एम तक होना चाहिए। रोड़ी जो होती है अधिक पकी हुई प्रथम अथवा द्वितीय श्रेणी की ईंटों को या अर्धों को, ठीक है, तोड़कर बनाई जाती है। ये जो ईंट होते हैं इन्हीं को तोड़कर ईंटों की रोड़ी बनाई जाती है या अद्धों को तोड़कर ईंटों की रोड़ी बनाई जाती है। रोड़ी में जो है कि घास फूस एवं अन्य अशुद्धियाँ नहीं होनी चाहिए। तो रोड़ी भी आपने देख लिया। उसके बाद इसका अनुपात देख लेते हैं कि किस रेशियो में ये आपका रहता है। तो गारा कंक्रीट जो होती है उसमें एक भाग जो है कि मृदा, मृदा में ढाई भाग आपका जो है कि ईंटों की रोड़ी मिलाई जाती है। बस आपको इतना ही याद करना है कि एक भाग आपका मृदा रहेगी तो उसमें अर्थात चार घन मीटर मृदा में दस घन मीटर ईंटों की रोड़ी मिलाई जाती है, यानी एक भाग मृदा में ढाई भाग जो है ईंटों की रोड़ी का होता है। गारा कंक्रीट जो होती है को पंद्रह सेंटीमीटर मोटी परतों के रूप में डाला जाता है। कितने सेंटीमीटर? पंद्रह सेंटीमीटर। जो स्केल आपकी आती है बड़ी वाली, उतने जो है कि मोटी परतों के रूप में डाला जाता है और इसकी दुर्मुटों से कुटाई की जाती है। दुर्मुट एक लकड़ी का होता है, इस तरीके से कुछ कुटाई करने वाला, उससे कुटाई की जाती है। कंक्रीट की अन्य कंक्रीट की भांति तराई नहीं की जाती है। ये जो गारा कंक्रीट होती है इसकी तराई नहीं की जाती है अन्य कंक्रीटों की तरह। जैसे हम सीमेंट कंक्रीट की तराई करते हैं तो गारा कंक्रीट की तराई जो है नहीं की जाती है, पता है आपको। उपयोग देख लेते हैं। तो गारा कंक्रीट जो होती है एक निम्न श्रेणी की कंक्रीट होती है, निम्न श्रेणी की यह कंक्रीट होती है। इसकी सामर्थ्य जो है कि बहुत ही कम होती है। इसका उपयोग अस्थायी निर्माण कार्यों में किया जाता है व सस्ते मकानों में नींव व फर्श में किया जाता है। ग्रामीण क्षेत्रों में कच्ची चिनाई जो होती है मड मेसनरी वाली दीवारों की नींव में गारा कंक्रीट इस्तेमाल की जाती है। अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में गारा कंक्रीट का उपयोग नहीं किया जाता है। जहाँ पे अधिक वर्षा होती है, बारिश होती है, वहाँ पे गारा कंक्रीट का प्रयोग नहीं किया जाता है। इसके बाद जो दूसरा टाइप है आपका वह है चूना कंक्रीट। तो चूना कंक्रीट जो होती है इसको इंग्लिश में लाइम कंक्रीट बोलते हैं। जब कंक्रीट में बाइंडिंग मटेरियल यानी बंधक पदार्थ के रूप में चूने का प्रयोग किया जाता है तो उसको हम चूना कंक्रीट बोलते हैं। इमारती चूने का जब प्रयोग करेंगे बंधक पदार्थ के रूप में तो चूना कंक्रीट उसको बोला जाता है। इसका उपयोग देख लीजिए। चूना कंक्रीट जो होता है यह भी एक सस्ती व कम सामर्थ्य, सस्ती होती है, कम सामर्थ्य वाली कंक्रीट यह होती है। इसका उपयोग मुख्यतः जो है कि दीवारों की नींव, फर्शों के आधार कोट तथा चपटी छतों पर सीलन रोधक व ताप सह अस्तर जो है बनाने में किया जाता है। चूना यहाँ आपको दिखाया गया है, ये आपका चूना है। अगर इसको हम कंक्रीट में मिलाते हैं तो उसे हम चूना कंक्रीट या इंग्लिश में बोले तो लाइम कंक्रीट बोलते हैं। चूना कंक्रीट में अगर देखा जाए तो चूना कंक्रीट में जो है कि तैयार करने के लिए निम्नलिखित पदार्थों की आवश्यकता पड़ती है। सभी जितने भी कंक्रीट बनाए जाएँगे उसमें बंधक पदार्थ, महीन मिलावा, मोटा मिलावा और पानी की आवश्यकता पड़ती है। और चूना कंक्रीट में बंधक पदार्थ जो होता है आवश्यक रूप में चूना होता है, इसमें चूना होता है। महीन मिलावा के रूप में सुर्खी, बालू, सिंडर का प्रयोग किया जाता है और मोटा मिलावा के रूप में ईंटों की रोड़ी प्रयोग की जाती है। यहाँ पे आपको दिखाया गया है, ये आपका है बंधक पदार्थ जो कि सीमेंट है और यहाँ पे अगर आप चूना इस्तेमाल करते हैं तो आपकी चूना कंक्रीट हो जाएगी। ये आपका महीन मिलावा है, इसको फाइन एग्रीगेट बोलते हैं। ये बालू है, सैंड महीन मिलावा है। ये मोटा मिलावा है आपका, जिसको इंग्लिश में कोर्स एग्रीगेट बोलते हैं और ये आपका वाटर है। इन चार चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है किसी भी कंक्रीट को बनाने के लिए, ठीक है। ये सीमेंट की जगह अगर चूना आप प्रयोग करेंगे तो उसको हम बोलेंगे चूना कंक्रीट और इस सैंड की जगह सैंड भी यूज कर सकते हैं, या चूना आ गया तो यहाँ पे सुर्खी यूज कर सकते हैं और यहाँ पे गिट्टी की बजाय ईंटों की रोड़ी का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद इसका अनुपात देख लेते हैं तो चूना कंक्रीट के दो अनुपात अधिक अपनाए जाते हैं। एक होता है सोलह बत्तीस और हंड्रेड वाला अनुपात और एक अट्ठारह छत्तीस हंड्रेड वाला अनुपात। थर्ड जो नंबर है आपका स्थिर है, सोलह बत्तीस और अट्ठारह छत्तीस आपको याद करना है सिर्फ। ये पदार्थ जो होते हैं क्रमशः चूना, चूना होता है सोलह भाग, इसमें अगर देखा जाए तो चूना होगा सोलह भाग, सुर्खी हो जाएगी बत्तीस भाग और ईंटों की रोड़ी हो जाएगी सौ भाग। घटकों को आयतन के अनुसार मानक बक्सों में माप कर लिया जाता है। बक्सों के बारे में भी आपको आगे पढ़ना पड़ेगा। चूना कंक्रीट जो होती है पक्के जलरोधक फर्श पर मिलानी चाहिए। सबसे पहले एक पक्का जो है कि जलरोधक फर्श बना दिया जाता है जिसके जिसमें से जो है कि पानी रिस कर अंदर ना चला जाए, ठीक है, वैसा फर्श बनाया जाता है। उसके ऊपर चूने कंक्रीट को मिलाया जाता है। सर्वप्रथम ईंट की रोड़ी जो है नीचे बिछाकर उस पर सुर्खी डाली जाती है। सुर्खी के ऊपर चूना बिछाया जाता है और फावड़े से इन्हें सूखी ही अच्छी प्रकार मिलाया जाता है। पहले क्या करेंगे, नीचे रोड़ी बिछाएँगे, रोड़ी के ऊपर जो है कि सुर्खी डाल देते हैं, उसके ऊपर चूना डाल देते हैं और उसको सूखा ही मिलाया जाता है। उसके बाद क्या किया जाता है कि अब उपयुक्त मात्रा में पानी डालकर पुनः जो है कि सभी संघटकों को गीला मिलाया जाता है। उसके बाद क्या किया जाता है, कंक्रीट में पानी इतना मिलाना चाहिए कि मसाला जो है रोड़ी से चिपक जाए और बहे नहीं, यानी पानी बहुत ज़्यादा भी नहीं मिलानी है और पानी बहुत कम भी नहीं मिलाना है। इतना मिलाना है कि जितने भी उसमें मसाला है, रोड़ी है, सब जो है कि एक दूसरे से चिपक जाएँ और वो बहें नहीं। इतना कम भी नहीं मिलाना चाहिए कि पूरे जो है रोड़ी और पूरी मसाला जो है न मिल सके, ठीक है। तो इसका बहुत ही ध्यान रखा जाता है। यह चीज़ जो होती है किसी भी कंक्रीट की सामर्थ्य में बहुत बड़ी भूमिका निभाती है।
ठीक है, उसके बाद एक पारी में जो है कि उतनी ही कंक्रीट बनाई जाती है जो आसानी से जो है कि दो घंटे के भीतर प्रयोग की जा सके। ठीक है, दो घंटे से ज़्यादा कंक्रीट को गीली अवस्था में नहीं रखा जाता है क्योंकि वह धीरे धीरे सेट होने लगता है और सेट होने के बाद जब उसको हम डिस्टर्ब कर देते हैं, यानी फिर से उसको मिला देते हैं, हिला देते हैं, तो उसकी सामर्थ्य क्या होने लगती है, धीरे धीरे कमज़ोर होने लगती है। ठीक है, पिछले दिन की बची हुई कंक्रीट का प्रयोग जो है कि नहीं करना चाहिए। सिंपल सिंपल सी बातें हैं। उसके बाद आता है बिछाना व कुटाई, यानी कंक्रीट को किस तरीके से बिछाया जाता है। बिछाना का मतलब डाला जाता है जिस जिस चीज़ को आपको बनाना है वहाँ पर। तो देखिए, जिस स्थान पर कंक्रीट को डालनी है उसे जो है कि भली भांति साफ करके समतल कर लेना चाहिए। यदि चूना कंक्रीट नींव में डालनी है तो नींव के गड्ढों को क्या किया जाता है, साफ किया जाता है, बालू भरकर सतह जो है समतल कर लेनी चाहिए। कंक्रीट डालने से पहले सतह पर जो है कि पानी छिड़क कर गीला कर देना चाहिए। कंक्रीट को ऊंचाई से कभी भी नहीं फेंकना चाहिए। मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है आपका कि कंक्रीट को ऊंचाई से कभी भी नहीं फेंकना चाहिए। ऐसा करने से क्या होता है कि इसके जो मोटे संगठक होते हैं, जैसे अगर चूना कंक्रीट है तो उसमें ईंटों की रोड़ी, अगर सीमेंट कंक्रीट है तो उसमें गिट्टी जो होती हैं क्या होते हैं, और ये क्या होते हैं, संगठक क्या हो जाते हैं, बिखर जाते हैं, उनमें से निकल जाते हैं। ठीक है, और चूने का बंधन जो होता है नहीं रह पाता है, उन दोनों के बीच में जो बॉन्डिंग होती है टूट जाती है। ठीक है, तो ज़्यादा ऊंचाई से जो है कंक्रीट को फेंकना नहीं चाहिए। चूना कंक्रीट को एक पारी में 20 सेंटीमीटर की मोटी परत में बिछाना चाहिए और इसकी 6 केजी भार वाले हस्त दुर्मुट, यानी हाथ वाले दुर्मुट, मैंने बताया था कुछ इस तरीके से दुर्मुट होता है, इस दुर्मुट से जो है कि उसकी कुटाई करी जाती है। कुटाई तब तक करनी चाहिए जब तक मसाले की क्रीम जो है सतह पर प्रकट न हो जाए, यानी अच्छे तरीके से कुटाई करनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं क्यूरिंग की, तराई की, कि जो लाइम कंक्रीट होता है, जो चूना कंक्रीट होता है, उसकी तराई कैसे की जाती है। तो सेट होने पर कंक्रीट किसी सतह की तराई जो होती है दस दिनों तक जो है कि पानी छिड़क कर की जाती है। ठीक है, दस दिनों तक इसकी चूना कंक्रीट की तराई की जाती है। जबकि हमने देखा था कि गारा कंक्रीट में या मड कंक्रीट में जो है कि तराई नहीं की जाती है। ठीक है, और इसमें दस दिन की तराई की जाती है। अगला जो पार्ट आपका है वो है सीमेंट कंक्रीट, उसको हम नेक्स्ट में जो है कि कवर करेंगे। ठीक है।